मुझाल ओयर वाले किम गाईज वेलकम बैक टो एन अधर वीडियो गाईज आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं लोग मियूआई प्रो रोम के बारे में जो के MIUI Pro 11 20.4.9 पीटा के उपर बेस्ट है गाइस यह कस्टम रूम है एक मॉडर्ट रूम है गाइस आप कह सकते हैं कि यह एंड्रोइड 10 के उपर बेस्ट है कॉफी जबदा जिसके अंदर आपको स्पैक्स और फीचर्स आपको इसके अंदर मिलेंगे और साथी साथ आपको सब कुछ क्लियर हो सके कि आपने इसको कैसे इंस्ट्रॉल करना है और कैसे इसको फ्लैश करना है गईस गईस अगर बात करें मुस्लिफ फीचर्स की तो सबसे पहला जो फीचर्स है वह आपको मिल जाता है यहां पे नविकेशन पार सैकंड फीचर की बात करें तो MIUI 11 प्रो जो है वो वरकिंग है मैं आपको चेक आउट करवा देता हूं वाइफाइप प्लस हॉट्स पाट तो गईस यहां पे हॉट्स पाट वर वाइफाई के अंदर अभी बग है जो के आपको नेक्स अपडेट की अंदर फिक्स होता हुआ मिल जाएगा घास तो जैसे ही फिक्स ह होगा उसके उपर मैं वीडियो बना दूँगा गाईस नेक्स रूम की इसका जो लेटस आने वाली बिल्ड होगी गाईस उसके अंदर इसको फिक्स कर दिया जाएगा आइम शूर गईस तो अगर बात करें नाइट मूड की थर्ड पार्टी टीम्ज की और मुत्यू किसम के न लो अगर आप मैं यू उट वैल यूज करेंगे तो इसनके अंदर आपको फ्रंट के इंदर बग मिलेगा जो के मुझे नहीं लगता कि का northwest का कम Os sectors के आप लोग के आप लिकिक्सेल करके चेक्शयक आउड करवा देता हूं गीस तो इसकी भी इलिडिती जो है वह वह काफ ह जबदास है गाइस अगर आप मेरी मानिए तो गईस सजेशन यही है कि आप मेरी ट्वेल के अंदर काफी साथे बग्स हैं गाइस जो कि नेक्स आने वाली अपडेट में फिक्स हो जाएंगा तो गईस बात करते हैं अपने रूम्स की डिटेल के बारे में तो अब सबसे पहले लाइस लाउक स्क्रीन शॉटकर्ट तो आप यह चेकड़ ले लेना गाइस लाउक स्क्रीन लाउप यहां पे आपको दे लिया गया जो कि दो तीन और यहां पर आप अपनी मर्जी सेज को सेट कर सकते हैं गईस डिस्पले के अंदर आपको भी आप्शन कलर स्कीम डार्क system animation की चेंज करने के भी options मिल जाते हैं जो कि आप यहां पर use कर सकते हैं उसके बाद status bar के अंदर आप जाते हैं तो यहां पर आपको थोड़ सी customization के options मिल जाते हैं जैसे आइकन जिन status bar में आप लोग network का आइकन चाहिए या नहीं hide icon no sim यह option आपको चाहिए तो यहां से आप लोग enable or disable कर सकते हैं गईज और साथी साथ आपको battery indicator यहां पर options मिल जाते हैं percentage percentage only और percentage next to the icon size percentage आप percentage की size को default रखना चाहते हैं यहां उसको large रखना चाहते हैं तो यहां से आप लोग इसको change कर सकते हैं battery icon आपको rectangle चाहिए या oval shape में चाहिए तो यह आप लोग check out कर सकते हैं यहां पर आप लोग इसको change करके rectangular shape में भी कर सकते हैं और यहां से आप लोग notification panel को जो setting है उसको icons को six से seven भी कर सकते हैं four कर सकते हैं अपनी इसाप से आप इसकी width and height ode ko change कर सकते हैं कितने नमब्र आपने कि'Sकॉ कितने नहीं और लोग आप यहांसे इसको जेंज कर पाँए घाई मैं डिटेल मैं यहांगा किव आप फुदभी इसको जब यूज करेंगे तो आप टैफिनिटली करेंगे कि यह काफी जब दा स्रूम है गाईज और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाईज और साथ ही लाइक एंड शेयर लाजमी करते ना गाईज विडियो ची लग रही हो तो गैस लाइक कर देना हम नेक्स चलें नोटिफिकेशन के अंदर आपको वही आप्शन हैं उस लोट करना है और वही आपने इंस्ट्राल करना है गईज तब ही आप लोग इसके अंदर रेंड़ टैन के जैसे यूज़ कर पाएंगे वही आप्शन्स आपको मिल जाते हैं आइकेंस साइज होम स्क्रीन लेयाउट आपको दिखाने की जरुवत नहीं ही है मैं आपको तो स काफी फास्ट भी हैं गईज बैटी अंदर आपको यहां पर इसका इंटरफेस कर दिया गया है बैटी आप्टिमाजेशन के अंदर आपको अल्टरा बैटी सेवर भी मिल जाता है गईज वसाथी साथ अगर इसके बैटरी टाइमिंग की बात करें तो गईज आप बैटरी साथ तक आप पॉपर्ली कांटिनियूस ली पपजी खेल सकते हैं गाईज और गईज बैटी टाइमिंग की बात करें तो बैटी टाइमिंग वेरी एक्सलेंट का स्क्रीन ओन टाइम को काफी सब्सक्राइज रात को मैंने इसको छोड़ा था फार्टी पर फार्टी सकते हैं थार्टी नाइन परसेंट यह अभी सुबह यूज करते हुए एक पॉइंट जो है वो एक परसेंटेज कम हुई है गईज तो आप लोग यहां से अंदादा लगा सकते हैं कि यह काफी सब्सक्राइज का रूम हो सकता है गईज और उसके बाद यहां पर आप्शन आपको मिल जाते है मैनेज अप्स ट्यूल एप्स प्रमिशन एप लॉक वगएरा सिस्टम मैप सैडिंग वगएरा यह ऑप्शन आप देख सकते हैं गई और स्क्रीन टाइम के अंदर आपको काफी सारे डिजिटल वैल बिंग का जो निया फीचर आए हैं वो देख सकते हैं इसको यूज नहीं करेंगे जिए ज्यादा यूज करेंगे तो यह उसको भी बता देखा गाइस आपको अडिशनल सैटिंग मैंने आपको अडिशनल सैटिंग्स के अंदर वही आप्शन आपको फूट स्क्रीन डिस्प्लेई यहां पे आप लोग अगर आप करेंगे यह वर्किंग होगा तो गईस रूम कैसे इंस्ट्राइब करना है पॉपर तीकिसे मैं आपको दिखा दूँगा वीडियो को एंड तक देखना मिस आउट ना करना स्किप ना करना गाइस स्किप करेंगे तो यह आपको समझ नहीं आएगी अंडरस्टैंडिंग आपको नही गईस पबजी के ओपर तो गईज यह मैंने लगा रखा है थीम तो यह आप थीम जो है वो यूज कर सकते हैं आयो एस थीम है जो कि मैंने लगा रखा है गईस तो इसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोइट कर दूंगा आप वो उसको ड़नोड कर लेना यह नैविगेशन बार स्टाइल आप देख सकते हैं वालियम बार्ड का स्टाइल जो है वो काफिया तक चेंज है वान प्लस की तरह है आप लोग चेक आउट कर सकते हैं इस टाइम पर मैं इसको यूज़ कर रहा हूं गईस तो आप यह काफी ज्यादा इसके अंदर आप्शन तो गैस अगर मेरे पपजी के रिव्यू की बात करें एक दिन इसको यूज़ करने के बाद करिश मैं आप से शेयर कर रहा हूं हूं यह मेरा ऑनेस रिव्यू होता है किसी भी रूम के बारे में मैं सबसे पहले उसको खुद टेस्ट करता हूं पॉपरली तैन उसके बाद मै इस वीडियो के ऊपर काफी ज cargo सानेवाले हैं और काफी ज्यादा लोग इसको शेयर करने वाले हैं वीडियो को तो मयिज आप से पसियही सबता है कि ऐसको आदर ऑब पसंद है तो आप Riverton उसके लिजा आपको प्रवाइड करेगा मैं आरेडी खेल चुका हूँ मुझे काफी ज्यादा जबदस प्रफार्मस लगी इसकी गईज तो मैं ज्यादा तर गईज इसको खेलता हूँ एच डी के उपर नहीं खेलता मैं हाई और स्मूद के ऊपर खेलता हूँ जो कि काफी जबदस आपको प्रवाइड कर देता है और अगर आपने मुझे एड़ करना है तो मैं आपको जो है वो आईडिया अपनी जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रवाइड कर दूंगा वलीद एहमद 93 के नाम से तो आप मुझे पपजी के ऊपर एड़ कर सकते हैं और हम काफी ज़्यादा गेंपले खेल सकते हैं इसके उपर अब बात करते हैं आपने इसको कैसे करना है इस इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपके जो है रेडवी नोड़ 5 प्रो के अंद के ऊपर है ने इसको करना है बूट और इंफक्स रेकवरी जैसे ही आप वरिच रेकवरी के वपर बूट भूस्ट करेंगे नए सो प्रसेजर हो मैं आपको बता दूँगा घष अप यह हम लोग आ चुके हैं और फक्स रेकवरी के ऊपर तो सबसे पहले आपको घईस क्या क अगर डिंवब्ड संदुन में मैंने आपको एक रिक्वरी की इमज़ फाइल प्रवाइड की हुई है रिकवरी की इमज फाइल को आपने डंशलोड करके इंट्रनलीर स्ट जोडिशिए आंदर सेर्ट कर लें है वारा सिर्वीट करूँगा कि इमेज फाइल जो है रिकवरी की वो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट कर रखी है आपने उसको डाउनलोड करना है और उसको इंटरनल सोरीच के अंदर सेव कर देना है वो रिकवरी की फाइल जो है वो गाईज यह है डाउनलोड के इंदर मैं आपको दिखा देता हूं सबसे पहले आपने क्या करना है गाईज आप देख सकते हैं टी डव्यू आर्पी नाइन पॉइंट ओपाई थ्री पॉइंट री जीरो डीजी डाट इमेज तो यह एक इमिज फाइल जो है रिकवरी की टी डव्यू आर्पी की मैंने आ रिकवरी या और रिकवरी आपने इसको फ्लेश्ट करना है गईज एजिया ले जाएगा और इसे बात द्यान कि bunny की आंदर जो है वो flash होगा अगर आप orange fox और pitch black के उपर इसको install करने की कोशिश करेंगे तो वो error seven देगा आपको तो आपने इस बात का दिहान रखना है अब आपने क्या करना है wipe के उपर जाना है advance wipe के उपर जाना है सबसे पहले डेलवी के इस data system और vendor आपने इसको simply जो है वो swipe to wipe कर देना है guys swipe to wipe करने के बाद guys आपने जाना है back आपने room की जो फाइल जो है वो description में आपको link provide कर दिया गया है आपने उसको download करके internet storage के अंदर save कर लेना है जो कि है MIUI यह देख सकते हैं MIUI V10 weird 20.4.9 ported तो यहाँ पे आपने इसको guys क्या कर देना है swipe to confirm flash तो यहाँ पे यह flashing का time थोड़ा सा लेगा जैसे ही फ्लेश होगा मैं आपको board screen के उपर ले चलता होगा इस तो इसको थोड़ा सा time लेने देते हैं guys तो जैसे installation complete होगी आपने wipe cash यो डेलवी को आपने swipe to कर देना है उसके बाद आपने करना है reboot system अब यह थोड़ा सा time लेगा guys इसकी boot up screen आएगी दो से तीन मिल्ट यह दो से तीन तफ़ा यह reboot होगा tension नहीं लेनी कोई भी किसे किसेंगी आपने आपने इस वेट करना है है guys अगर साथ ही साथ वीडियो अच्छी लग नहीं हो तो प्लीज इसको लाइक कर देना यार लाइक करके जाना बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में तो प्लीज यार आप से रवेस्ट है जस्ट आप यह चेक आउट कर सकते हैं guys इसका boot animation जो है को काफी जबतास आपको देखने को मिलेगा guys मैं आपको दुबारा दिखा रहूंगा इस काफी जबतास के समगा यह boot animation आपको इसके अंदर मिलेगा guys जैसे ही यह boot up होगा मैं आपको इसकी home screen के उपर ले जाओंगा वहां से आप इसको setup करेंगी और साथ ही इसको आप use करना start कर दें करने के लिए तो यहां पर आप लोग सब्सक्राइब करेंगे second option के उपर second option यूपर जो है वो आपना आप जो वाइफाई का जो password है वो डालेंगे लेकिन keyboard को change करने के लिए यहां पर आपने इसको press and hold करना है तो यह आपके बाद दो options आएंगे about 3 quality keyboard की आपने second option को select कर नहीं है यहां पर आपने में पॉस्फ़र ढराना है तो मैं पॉस्फ़र डाल दीता हूं आप चश्ख जैसे घ्क जो जो है वो लॉग इन करेंगे मियूवाई का तो आप सी ऑप्शन मांगेगा नेक्स तो यूए सिसको मकमल सेट अप कर लेना है गाईस तो वीडियो में वीडियो अच्छी लगए तो लाइक कर देना या शेयर कर देना और साथ है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलता हूं मै नेक्स वीडियो में, I will see you in the next video, take care guys.